Hello, good evening everyone. I welcome you all on such a lovely and wonderful platform Future Cool. This is your English mentor Harsh Pratap Singh. आप सभी का welcome करूंगा थोड़ा एक अलग अंदाज में। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर एसएससी की तरफ से आई हुई है। आपके पीछे पोस्टर है, SSC CHSL 10+2 notification out. बदल गया पैटर्न, मच गया हाहाकार। बच्चों को उम्मीद थी टीयर वन वही मैथ रीजनिंग इंग्लिश जीएस 25 25 25 25 क्वेश्चन करके मेंस में डिस्क्रिप्टिव लिखेंगे। बिल्कुल एज it is SSC ने गेम को बदल दिया है। ये मुझे उम्मीद थी पर्सनली। जब बच्चा मेरे पास आता था एसेज वगैरह के लिए गाइडेंस मांगता था कि सर एसे कैसे लिखें, लेटर कैसे लिखें, मैंने कहा जरा वेट कर लो। सीजीएल का नोटिफिकेशन आया था, उन्होंने मेंस ऐड कर दिया और एक बार फिर से रीजनिंग और जीएस वालों के लिए खुशी की लहर उनके मन में दौड़ गई होगी, क्योंकि सेम पैटर्न उन्होंने रख दिया है जो सीजीएल का था। इससे कंक्लूजन क्या निकला? इससे कंक्लूजन ये निकला कि कंपटीशन थोड़ा बना रहेगा, कंपटीशन थोड़ा टफ होगा। इस बात को याद रखिएगा बच्चे, क्योंकि टीयर वन क्वालिफाई करके आप एस से लिखते थे, अब टीयर वन क्वालिफाई करके आपको सेम अप लेवल का टीयर टू देना पड़ेगा। और मार्केट में अब एसएससी भी मेंस के नाम से जाना जाएगा, क्योंकि टेन प्लस टू क्वालिफिकेशन वाले बच्चे को अब मेंस देना पड़ेगा। अभी तक ग्रेजुएट लेवल वाले बच्चों को मेंस देना पड़ता था, जिसकी बात मैं कर रहा हूं सीजीएल की। लेकिन अब टेन प्लस टू अगर आप ट्वेल्थ हैं तो सर आपको क्या देना पड़ेगा? आपको भी मेंस देना पड़ेगा। तो आइए कुछ डिस्कशन करते हैं क्या हुआ है पैटर्न में चेंज। आपके सामने स्क्रीन पर बिल्कुल ध्यान से देखिए सर, डेट फॉर, अभी अभी वेबसाइट से मैंने निकाला है, देखो ध्यान से, dates for submission of online application 6 दिसंबर से लेकर के 4 जनवरी तक आप फॉर्म भर सकते हैं, पहली चीज। दूसरी चीज, लास्ट डेट को कभी भी याद मत रखना कि 3 को हम फॉर्म भरेंगे, धोखा हो जाएगा। आजकल एक हफ्ते के अंदर भर दो। और ये सारी चीजें एक ही लाइन में आप समझ लो। Schedule of tier 1 computer based examination, जो पहला टीयर 1 होगा, जो पहले एग्जाम देते थे आप टीयर 1, एज it is आपको अभी भी वही टीयर 1 देना है डियर। और टीयर 1 कब होगा? फरवरी से लेकर के मार्च 2023, यानी कि जो नया साल आ रहा है। फरवरी का एंड पार्ट हो सकता है, मंथ खत्म होते होते, और मार्च का शुरू वाला पार्ट। तो मेरे शेर आपके पास टाइम सिर्फ और सिर्फ 2 महीने का है, 2 मंथ्स। तो आप मेरे साथ टारगेटेड पढ़ाई कर सकते हैं। 2 महीने में सीएचएसएल को क्रैक कैसे करते हैं, पहले सिलेबस देखते हैं क्या क्या बदला है, बिल्कुल ध्यान से स्क्रीन पर। अब देखो मेरे शेर, बिल्कुल ध्यान से इधर आओ, <coughs> ये देखो दूसरा, अब देखो <coughs> सॉरी, अब देखो ध्यान से, ये टीयर वन और टीयर टू, मैं इसकी बात कर रहा था कि क्या चीज ने हाहाकार मचाया। देखो बिल्कुल ध्यान से, मैं इसकी बात कर रहा था डियर, इसकी, ये देखो जो आपका पेपर होने वाला है ना, अब कुछ इस तरीके से है। टीयर वन जिसमें क्या क्या पूछा जाने वाला है डियर, बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। टीयर वन में मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस, ये पहले भी आता था। और ये है आपका टीयर टू, यहां पर भी मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस। अभी आगे की तरफ देखेंगे क्या क्या चीजें आने वाली है, बिल्कुल ध्यान से स्क्रीन पर ये देखिए सर। आइए देखिए, जो आप टीयर वन देने जा रहे हैं उसका सिलेबस एक बार आप सारे बच्चे देख लें। जो आप टीयर वन देंगे, टीयर वन का पैटर्न आपके सामने स्क्रीन पर है, तो मेरी पेन को बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। टीयर वन में इंग्लिश 25 क्वेश्चन होगा 50 नंबर का, यानी कि एक क्वेश्चन दो नंबर। रीजनिंग 25 क्वेश्चन 50 नंबर, एक क्वेश्चन यानी कि दो नंबर, ठीक है। मैथ्स एक क्वेश्चन दो नंबर, यानी कि अभी तक जो पैटर्न था टीयर वन का वही है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं हुई है। मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस से आपको गुजरना पड़ेगा। अब आते हैं चेंजिंग वाले पार्ट की तरफ, बदलाव किसमें हुआ है, बिल्कुल मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे सारे बच्चे। ये देखो, देखो डियर, ये तो टीयर वन का मैंने आपको बता ही दिया है। अब मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से देखो, ये टीयर टू वाला स्कीम, ये है सर आपका टीयर टू का पैटर्न, बिल्कुल ध्यान से मेरी बात को समझेंगे। ये देखिए सर, पहले मेंस में क्या होता था, पहले मेंस जो टीयर टू आपका होता था उसमें सर ये लोग आपसे क्या पूछते थे, डिस्क्रिप्टिव। डिस्क्रिप्टिव में क्या क्या चीजें आती थी सर, एसे आता था और क्या आता था, लेटर आता था। बट अब क्या हुआ है, अब ये सब खत्म कर दिया है उसने, एसएससी ने। और मेंस टीयर टू के लिए आपको कैसे तैयारी करना है, सेक्शन वन जहां पे मैथ, शुद्ध हिंदी में समझो, मैथ और रीजनिंग पूछा जाएगा आपसे मेंस में। सेक्शन ए में जहां पे मैथ के क्वेश्चन होंगे तीस, बिल्कुल सीजीएल जैसा कर दिया है। रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे तीस। तो पहले सेक्शन में सर ये साठ क्वेश्चन और एक क्वेश्चन तीन नंबर का, यानी कि एक सौ अस्सी नंबर का आपका सिर्फ और सिर्फ मैथ और रीजनिंग आएगा। Second module two, English language and comprehension, general awareness, English के 40 क्वेश्चन आएंगे, जीएस के 20 क्वेश्चन आएंगे। और सेक्शन थ्री में मॉड्यूल वन क्या है सर आपका, 15 क्वेश्चन कंप्यूटर नॉलेज का है। यानी कि अभी भी इंग्लिश सबसे टॉप पर बना हुआ है। मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से देखेंगे सर, इंग्लिश अकेले कितने मार्क्स ले रहा है, 120।
तो मेरे लाल और मैं इंग्लिश ही पढ़ाता हूं फ्यूचर कुल पर, तो ये मेरे लिए खुशखबरी है। तो ओवरऑल मेरा ये कहना है, ध्यान से सुनना, अब आपको टीयर वन और टीयर टू में सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ना है, maths, English, reasoning, GS, computer. आपको कोई डिस्क्रिप्टिव नहीं देना है। तो मेरे शेर टेन प्लस टू वाले जो हैं हमारे साथ थोड़ा जग जाएं, क्योंकि पैटर्न बदल गया है, सीजीएल जैसा ही हो गया है। तो अगर आप सीजीएल की तैयारी करेंगे, सीएचएसएल को फोड़ देंगे बहुत आसानी के साथ, इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। मेंस में वही मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस, हाँ कंप्यूटर ऐड हुआ है। और नंबर ऑफ क्वेश्चन सबसे ज्यादा किसका आ रहा है, इंग्लिश का आ रहा है। ठीक है डियर, तो मैंने सोचा आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा दी जाए। और फ्यूचर कुल पर मेरी क्लासेस चलती हैं, आप सभी को पता है। इंग्लिश स्पोकन में मैंने अभी ढाई हजार से ज़्यादा एडमिशन लिया है और इंग्लिश स्पेशल में बहुत अच्छे खासे बच्चे हमारे साथ पढ़ते हैं। तो आप लोग के लिए एक टारगेटेड बैच मैं भी सीएचएसएल का प्लान करूंगा कि आप पढ़ करके सिलेक्शन ले सकते हैं। So thank you so much future cool से जुड़ने के लिए। So bye bye, take care, love you all guys.